Hey guys welcome back. तो जब से bitcoin के स्पॉट ईटीएफ लॉन्च हुए हैं तब से हमको bitcoin की price 49,000 डॉलर जाते हुए देखने को मिली। लेकिन उसके बाद अगर हम देखेंगे तो bitcoin की price भी यहाँ पर डंप कर रही है। अब उसको लेके एक news जो बहुत ज़्यादा चल रही है हर जगह कि ग्रे स्केल यहाँ पर बहुत ज़्यादा btc जो है वो सेल कर रहे हैं। तो ग्रे स्केल यहाँ पर btc को क्यों सेल कर रहे हैं, क्यों मार्केट में डंप कर रहे हैं, उसका रीज़न यहाँ पर क्या है और कब एक ऐसा टाइम आएगा जहाँ पर ये जो वो अपने bitcoin डंप कर रहे हैं उसको डंप करना यहाँ पर रोकेंगे। तो उसके बारे में आज के वीडियो में अच्छे से पूरा डिटेल के अंदर बात करेंगे।
क्या कर रहे हैं?
रिकॉर्ड कर रहा हूँ वीडियो ग्रे स्केल के ऊपर।
अरे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बैठ जाऊँ।
आ जाओ आ जाओ।
यस।
तो मैं इंट्रोड्यूस करवा देता हूँ। ये अनंत है, ये मेरे भाई हैं। पहले बताना दोनों एक जैसे दिखते हैं कि नहीं दिखते हैं, लेकिन अभी हम यहाँ पर चश्मा उतार के, तो अभी हम दोनों के दोनों जो है यहाँ पर Binance कैंपस का इवेंट है उसके लिए हम आए, तो यहाँ पर हम इस इवेंट के कारण यहाँ पर मिल भी पाएँ एंड आज जो है साथ में यहाँ पर आपको update जो है देंगे।
चश्मा उतार।
इनफैक्ट Binance कैंपस में अभी और वीडियो बनाएंगे तो आ जाना फिर आप भी।
हाँ, ओके।
तो दो पर्सपेक्टिव जो है आप सुन सकते हो। अनंत भी जो है काफ़ी टाइम से crypto स्पेस से अर्ली 2016 से, तो इनको भी काफ़ी नॉलेज वगैरह यहाँ पर है। तो बात करते हैं ग्रे स्केल की। तो यहाँ पर coming back to the topic जो हम बात कर रहे थे कि क्या रीज़न है जिसके कारण ग्रे स्केल यहाँ पर इतने ज़्यादा bitcoin जो है डंप करें, कितने bitcoin डंप करें इन्होंने भी?
आई थिंक समवेयर अराउंड, अभी जो latest है इसके around four, somewhere around four billion dollars worth.
तो four billion dollars worth of bitcoin जो है, मतलब इन्होंने मार्केट के अंदर डंप करने स्टार्ट किए हैं जब से यहाँ पर इनका bitcoin स्पॉट ईटीएफ जो है वो अप्रूव हुआ है। और अब इसको लेके अगर हम रीज़न की बात करें कि उसका रीज़न क्या है, तो एक रीज़न अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ग्रे स्केल के बारे में थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको मैं देता हूँ। तो ग्रे स्केल का फॉर्मेशन कैसे हुआ था? तो ग्रे स्केल का फॉर्मेशन ऐसे हुआ था कि अगर हमको नॉर्मली crypto बाय करना होता है, हम क्या करते हैं, हम जाते हैं crypto currency एक्सचेंज के ऊपर, हम वहाँ पर जाके बाय करते हैं। अब ये इंडिविजुअल के लिए तो सही है, लेकिन अब यूएस में बहुत सारी ऐसी कंपनीज थी, फर्म्स थी जो bitcoin के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहती थी, लेकिन वो ये नहीं चाहती कि वो crypto currency एक्सचेंज पे जाए और वहाँ पर जाके बाय करें। तो उनको एक थोड़ा सुलझा हुआ सोल्यूशन जो था वो चाहिए था। अब bitcoin स्पॉट ईटीएफ तो थे नहीं, तो यहाँ पर ग्रे स्केल ने क्या किया, ग्रे स्केल ने यहाँ पर ये बोला कि हम क्या करेंगे, हम बहुत लार्ज अमाउंट ऑफ bitcoin जो है यहाँ पर हम बाय करेंगे और उसको बाय करके उसके बदले में हम यहाँ पर जीबीटीसी के शेयर इशू करेंगे। और वो जीबीटीसी के जो जीबीटीसी के जो शेयर है, क्योंकि इन्होंने रजिस्टर कर रखा है यूएस के अंदर, यहाँ पर जो फर्म्स बाय करना चाहते हैं, जो कस्टमर्स इंटरेस्टेड हैं, जो नहीं कर सकते एक्सचेंजेस पे जाके, वो उनके साथ यहाँ पर बाय कर सकते हैं। तो इसी कारण से जीबीटीसी जो है बना था। इन अ वे अगर आप मानोगे आज के डेट में जैसे स्पॉट bitcoin ईटीएफ आते हैं, तो जो भी वहाँ पर शेयर ट्रेड होते हैं, ईटीएफ ट्रेड होते हैं, उसकी बैकिंग bitcoin होती है। तो इन्होंने इनडायरेक्ट अपना जो ईटीएफ है एक तरह से यहाँ पर लॉन्च किया था। और इसी के अंदर काफ़ी इंस्टीट्यूशंस ने इन्वेस्टमेंट करना भी चालू किया था, स्पेशली जब हमको लास्ट बुल रन देखने को मिला था, इनफैक्ट 2017 के भी टाइम से, तो काफ़ी टाइम से ग्रे स्केल यहाँ पर थे, फिर इनके कॉम्पिटिटर्स वगैरह भी यहाँ पर आ गए। अब इसी में पूरी की पूरी जो स्टोरी है ना वो यहाँ पर है, जहाँ पर सबसे पहले आपको मैं यहाँ पर दिखाना चाहूँगा एक चार्ट।
अब अगर आप देखोगे ये GBTC जो शेयर ये इशू करते हैं उसका ये चार्ट है। अब ये चार्ट जो है जैसे मार्केट में जैसे चीज़ें काम करती है, अगर लोग GBTC के शेयर को ज़्यादा बाय करते हैं, बहुत ज़्यादा डिमांड होती है, तो उसकी price कई बार प्रीमियम में चली जाती है। प्रीमियम का क्या मतलब है, मान लीजिए आप bitcoin की price जो है वो बीस हज़ार डॉलर पर ट्रेड कर रही है और यहाँ पर जो प्रीमियम है वो उससे ऊपर यहाँ पर चल रहा है, कितना, ट्वेंटी परसेंट ऊपर।
ट्वेंटी परसेंट है।
तो अगर ट्वेंटी परसेंट यहाँ पर bitcoin का जो यहाँ पर ग्रे स्केल का प्रीमियम जो है वो चल रहा है, इसका मतलब ये है कि एक्चुअल bitcoin की price जो है वो तो ट्वेंटी थाउजेंड है, लेकिन GBTC शेयर जो है वो ट्वेंटी परसेंट प्रीमियम पे चल रहा है क्योंकि काफ़ी सारे इंस्टीट्यूशंस वगैरह बाय कर रहे हैं, तो यहाँ पर उसके अकॉर्डिंग उनकी bitcoin की price जो है वो बाईस हज़ार डॉलर जो है यहाँ पर बन जाती है।
हम्म,
तो इससे you can get an idea, बाईस हज़ार नहीं चौबीस हज़ार डॉलर हो गई, राइट?
हाँ, ट्वेंटी परसेंट चौबीस हज़ार।
हाँ, तो चौबीस हज़ार डॉलर जो है यहाँ पर price हो गई। तो आप समझ रहे हो, इससे मतलब ये हो गया कि एक्चुअल GBTC की price जो है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बन गई। अब हुआ ये कि जैसे मैं आपको ये चार्ट भी दिखाऊंगा, अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो, देखो 2021 का जब बुल रन था यहाँ पर 38% तक प्रीमियम तक गई है और 20 तो काफ़ी टाइम तक कॉन्स्टेंटली यहाँ पर रही है। मतलब यहाँ पर जो इंस्टीट्यूशन बाय कर रहे थे, एक्चुअल जो bitcoin की price अगर 20,000 है फॉर एग्जांपल, तो वो ट्वेंटी फोर थाउजेंड डॉलर्स पे यहाँ पर शेयर पे बाय कर रहे हैं, मतलब और महंगा जो है यहाँ पर बाय कर रहे हैं। अब वही जो चीज़ है वो चेंज हो गई। चेंज कब हुई? ये हो गई जनवरी 2021 पे, जहाँ पर bitcoin की price गिरनी यहाँ पर स्टार्ट हुई, तो एकदम से जो इंस्टीट्यूशन था उनका इंटरेस्ट भी जो यहाँ पर कम हुआ कि भाई बाय नहीं करना है। काफ़ी लोगों ने, जैसे हम लोग भी पैनिक सेल करते हैं, काफ़ी इंस्टीट्यूशंस ने भी पैनिक सेल शायद यहाँ पर किया होगा, तो उन्होंने सेल करना स्टार्ट किया। अब अगर आप यहाँ पर देखोगे ये जो बेयर मार्केट चल रहा था, ये प्रीमियम गिर के आ गया 47%, मतलब ऑलमोस्ट 50% कम रेट पे सेल करना। मतलब बीस हज़ार की अगर रेट चल रही है मार्केट में, तो वो अगर यहाँ पर सेल करेंगे तो दस हज़ार पे करेंगे, डिस्काउंटेड हो गया।
हाँ, तो डिस्काउंटेड हो गया अब खतरनाक तरीके से। हाँ।
तो ये एक टाइम था जहाँ पर मतलब काफ़ी नेगेटिव ग्रे स्केल का प्रीमियम जो चल रहा था, और यहीं पर मेन स्टोरी जो है यहाँ पर बैठती है। क्योंकि अगर आप देखोगे ग्रे स्केल ने क्या हो कि अब उनका बिजनेस काफ़ी इंपैक्ट हो रहा था, काफ़ी लंबे टाइम से ग्रे स्केल के जो GBTC शेयर हैं वो डाउन यहाँ पर चल रहे थे, तो उन्होंने इसलिए bitcoin स्पॉट ETF के लिए अप्लाई किया कि हमको और यहाँ पर इन्वेस्टर चाहिए, ताकि यहाँ पर लोग आए, ताकि हमारे भी जो ये शेयर्स हैं ये एक्सचेंजेस के ऊपर ट्रेड हो, स्टॉक स्टॉक मार्केट के ऊपर ट्रेड हो। तो इन्होंने bitcoin स्पॉट ETF के लिए अप्लाई किया, जो इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। अगर ये नहीं इनका होता ना प्रूफ, तो कंपनी डूबने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। लेकिन फाइनली इसलिए इन्होंने कोर्ट केस भी किया, उस केस को भी विन किया एसईसी के अगेंस्ट में, अब फाइनली उन्होंने विन कर दिया। अब हुआ क्या, जब वो स्पॉट ETF आया तो नए बायर्स भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आ गए, एंड अगर आप देखोगे अब इनका प्रीमियम जो है वो टू परसेंट के अराउंड आ गया। अब स्टोरी यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर नॉर्मली बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ग्रे स्केल यहाँ पर bitcoin को डंप कर रही है, ग्रे स्केल bitcoin को डंप कर रही है। रीज़न ऐसा नहीं है। ग्रे स्केल के जो कस्टमर है जिन्होंने यहाँ पर GBTC शेयर को बाय किया था, वो यहाँ पर इन bitcoin को डंप कर रहे हैं, क्योंकि वो सेल कर रहे हैं, और जब वो सेल कर रहे हैं तो यहाँ पर ग्रे स्केल को भी उतने btc जो है यहाँ पर सेल करने पड़ रहे हैं। और उसके भी कुछ रीज़न है। जैसे पहले अगर आप यहाँ पर देखोगे, जब यहाँ पर प्रीमियम पे चल रही थी price तो काफ़ी लोगों ने यहाँ पर bitcoin को बाई किया था। अब जब उन्होंने यहाँ पर बाई किया था तो प्रॉब्ली अब क्योंकि यहाँ पर जो प्रीमियम है जीरो परसेंट के अराउंड या पास में यहाँ पर आ गया है, तो अब उनको रेट दिख रही कि जब यहाँ पर हमने प्रीमियम पे हाई पे बाई कर लिया, लेकिन जो एक्चुअल प्रीमियम है वो तो नेगेटिव फिफ्टी परसेंट पे चल रहा है। तो जिस चीज़ को हमने चौबीस हज़ार डॉलर पे खरीदा था उसको हम दस हज़ार पे क्यों बेचेंगे, तो उन्होंने नहीं बेचा। लेकिन अब उनको दिख रहा है कि यहाँ पर एक ऐसा पॉइंट आ गया जहाँ पर प्रॉब्ली ठीक है प्रॉफिट नहीं हुआ लेकिन कम लॉस में हम निकलना चाहते हैं, तो वो यहाँ पर एग्जिट कर रहे हैं।
दूसरा रही कि जब ये टाइम था तो बहुत सारे लोग ये भी एंटिसिपेट कर रहे थे कि ग्रे स्केल का स्पॉट ईटीएफ प्रॉब्ली आ सकता है। तो बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर नेगेटिव रेट के अंदर मतलब एक्चुअल मार्केट price चल रही है बीस हज़ार डॉलर की bitcoin की, लेकिन यहाँ पर दस हज़ार में bitcoin मिल रहा है।
हम्म।
तो उन्होंने यहाँ पर उसको नेगेटिव में बाई कर लिया कि अभी दस हज़ार में बाई करते हैं और जब bitcoin स्पॉट ईटीएफ आएगा, एकदम से प्रीमियम ऊपर जाएगा जीरो परसेंट के अराउंड तो हम यहाँ पर सेल कर देंगे। वो भी एक काफ़ी अच्छी डील है। तो काफ़ी सारे लोगों ने इन्वेस्टर्स ने यहाँ पर भी इन्वेस्ट किया, काफ़ी इंस्टीट्यूशंस ने। हो सकता है ग्रे स्केल ने भी यहाँ पर बाई किया होगा।
ऑफ कोर्स इनसाइडर तो होते ही हैं।
इनसाइडर तो होते हैं, अगर उनको खुद को पता है कि भाई अप्रूव हो जाएगा, सारी चीज़ हो जाएंगी, तो उससे आप खुद इमेजिन यहाँ पर करिए।
हम्म।
तो उसी अकॉर्डिंग यहाँ पर, और केस भी इन्होंने कितना पहले यहाँ पर विन कर लिया था, कब किया था इन्होंने, सितंबर अक्टूबर कब किया था या तो उसके बाद भी अगर आप देखोगे ट्वेंटी परसेंट के अराउंड नेगेटिव रेट चल रहा था एंड उससे काफ़ी चीज़ें कंफर्म हो गई थी कि प्रॉब्ली यहाँ पर पास हो सकता है।
हाँ। आई थिंक सितंबर के अराउंड।
तो उसी कारण से काफ़ी लोगों ने यहाँ पर भी बाई किया और जब यहाँ पर धीरे धीरे अब price प्रीमियम के ऊपर आई, जैसे स्पॉट ईटीएफ हुआ तो ऑटोमेटिकली प्रीमियम जो है आ गया, नेगेटिव वन परसेंट के अराउंड था, फिर जीरो परसेंट के अराउंड यहाँ पर आ गया। तो लोगों ने उसको बेचना जो है यहाँ पर स्टार्ट कर दिया। तो एक तो रीज़न यहाँ पर ये हो गया। दूसरा रीज़न यहाँ पर ये भी है कि यहाँ पर बहुत सारे GBTC के जो शेयर्स थे वो यहाँ पर डिजिटल currency ग्रुप, जो यहाँ पर पेरेंट कंपनी है यहाँ पर ग्रे स्केल की, और पेरेंट कंपनी है जेनेसिस की भी। जेनेसिस कौन सी थी? एक लेंडिंग फर्म थी जो इंस्टीट्यूशंस को इंटरेस्ट अर्न करके देती थी यहाँ पर, लेकिन वो बैंकरप्ट हो गए क्योंकि उन्होंने लूना में पैसे दे रखे थे, एफटीएक्स के साथ उनका एक्सपोजर था।
हम्म। एफ टी एक्स हाँ।
तो वहाँ पर फिर क्या हुआ कि इन्होंने बहुत सारे जो अपने यहाँ पर GBTC शेयर हैं वो इन्होंने जैसे जेनेसिस के साथ इनकी डील थी तो वहाँ पर GBTC शेयर थे जो उनके पास थे, और उसी को लेके काफ़ी सारे GBTC शेयर इनको मिले भी ग्रे स्केल वालों को। तो यहाँ पर एक्चुअल जो सेलिंग प्रेशर आ रहा है उसका एक मेन रीज़न ये है कि यहाँ पर जो लोग हैं वो भी एक्चुअली में अपने GBTC के जो शेयर है उसको सेल कर रहे हैं, और जैसे ही सेल कर रहे हैं तो यहाँ पर ग्रे स्केल को भी वो bitcoin अपने ईटीएफ के अंदर सेल करने पड़ रहे हैं, मतलब निकालने पड़ रहे हैं, मतलब bitcoin दे आर डंपिंग. दूसरा ये कि उनके खुद के पास भी काफ़ी सारे ग्रे स्केल के जो शेयर्स थे वो थे, शायद उन्होंने नेगेटिव प्रीमियम में बाई किए वो देख के कि जब सही टाइम आएगा, जब पहले जो ये लूना केस और ये एफटीएक्स केस हुआ उसके थ्रू जो यहाँ पर थे जेनेसिस वाला जो केस हुआ उसके थ्रू जो यहाँ पर GBTC शेयर थे उसको यहाँ पर सेल किया। और दूसरा एक और बड़ा फैक्टर है कि ग्रे स्केल का ईटीएफ जो है ना वो अभी जो एक्चुअल इन्वेस्टर्स है उनको इतना लुक्रेटिव नहीं लग रहा है। उसका रीज़न ये है कि अगर आप देखोगे जैसे आप नॉर्मली एक्सचेंज के ऊपर ट्रेड करते हो तो एक्सचेंज पे ट्रेडिंग फीस होती है, राइट। तो वैसे जब ईटीएफ को भी ट्रेड करते हो तो वहाँ पर फीस होती है। और अभी ये करंटली आप देखोगे इतने सारे मार्केट में बारह तेरह प्लेयर जो है स्पॉट ईटीएफ के आ गए, ब्लैक रॉक, फिडेलिटी, सबके सब बिटवाइज। वहाँ पर ग्रे स्केल सबसे ज़्यादा जो फीस है वो चार्ज करता है, which is around one point five percent trading के अंदर। बाकी जो है वो दे रहे हैं zero point I think zero point zero two five, zero point zero two ऐसे वो फीस दे रहे हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग जो GBTC के शेयर भी ओन करते थे वो ये देख रहे हैं कि यार इनको होल्ड करने का सेंस क्या है, बेटर ये है कि इसको निकालो और ऐसे ईटीएफ के अंदर चले जाओ जहाँ पर हमको जो फीस है वो कम देनी पड़ेगी।
हम्म।
तो इसी के कारण यहाँ पर ज़्यादातर लोग जो हैं, इन्वेस्टर जो हैं, क्योंकि ग्रे स्केल के पास सबसे ज़्यादा btc थे और ऑलरेडी इनके पास पहले से कस्टमर्स बैठे हुए थे जिन्होंने यहाँ पर इनके शेयर्स को बाय कर रखा था। ये चीज़ ब्लैक रॉक के साथ नहीं थी, ये चीज़ बिटवाइज के साथ नहीं थी, ये चीज़ फिडेलिटी मतलब बाकी जितने भी यहाँ पर crypto ये bitcoin स्पॉट ईटीएफ की फर्म्स आई उनके पास नहीं थी। सिर्फ ग्रे स्केल था जिनके पास भर भर के लोगों के पास ऑलरेडी पड़े हुए थे कि उन्होंने नेगेटिव में बाय कर रखे, कुछ लोगों ने कुछ लोगों ने हाई प्रीमियम पे बाय कर रखे, तो उनको यहाँ पर ये सेल करना था।
हम्म।
तो इसी कारण से अब वो जो उनको मौका मिल रहा है वहाँ से एग्जिट करने का, तो वो लोग यहाँ पर एग्जिट कर रहे हैं। अब अगर हम नेक्स्ट यहाँ पर बात करें कि ठीक है चलो ये तो सिनेरियो हो गया जिसके कारण हमको ये सेलिंग प्रेशर कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है, लेकिन ये सेलिंग प्रेशर जो है वो कम कब होगा, तो उसका अगर आप देखोगे उसका भी जो स्टेट आंसर है वो आपको इस चार्ट के अंदर ही दिख जाएगा। जहाँ पर अगर आप देखोगे करंटली ये चार्ट है, अब आप देखोगे तो ये प्रीमियम जो है ये जीरो पे आ चुका है। इसका मतलब ये कि अगर bitcoin की price अभी फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स पे चल रही है तो बेचेंगे यहाँ पर फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स ही उनको जो है इन अ वे यहाँ पर रिटर्न मिलेगा।
हम्म।
अब जैसे ये प्रीमियम यहाँ पर ऊपर पॉजिटिव टर्न होना चालू हो जाएगा, one two percent, three percent, four percent, तो वहाँ पर एक ऐसा टाइम हो जाएगा जहाँ पर ये सेलिंग प्रेशर जो है उसके चांसेस जो हैं कम हो जाएंगे यहाँ पर और आने के, राइट। तो what are your view points?
और अ, जितना 4.3 बिलियन डॉलर्स जो ऑलरेडी मार्केट में आ चुका है, दैट इज़ समथिंग जो कि which is basically the maximum that जो कि ग्रे स्केल से आ सकता था।
Hmm hmm
दूसरा ये भी है कि कई लोग, क्योंकि अभी जो रिपोर्ट रिपोर्ट हुई उसके कारण उतना ही एग्जिट हुआ है जेपी से।
but how how can you say कि उससे ज़्यादा नहीं आ सकता? जो ये जेपी मॉर्गन की रिपोर्ट,
हाँ, जी जेपी मॉर्गन की रिपोर्ट है उसमें समवेयर अराउंड फोर,
आई थिंक आपकी आवाज़ नहीं आ रही थोड़ा। हम्म
जेपी मॉर्गन की रिपोर्ट के हिसाब से करीबन 4.3 बिलियन डॉलर्स टोटल निकले हैं और इसके ज़्यादा इससे ज़्यादा नहीं हो सकता है।
हम्म
तो ये एक सिग्नल है कि इट माइट बी कि ये इससे ज़्यादा और और जाएगा नहीं।
अच्छा,
दूसरा ये केस बहुत अच्छी चीज़ ये भी देखने की है यहाँ पे, क्योंकि हर सबको ये लग रहा था कि जैसे ही ईटीएफ होगा खूब सारे इन्वेस्टर्स आ जाएंगे, बहुत सारे लोग आ जाएंगे जो जो बाई कर लेंगे to the moon of course.
to the moon, to the moon.
तो मगर हुआ ये कि इसके अंदर ये जो भी तूने चार्ट दिखाया सारा कुछ, इसके कारण सब कुछ बैलेंस हो गया है अभी।
हम्म
तो वो बैलेंस ज़रूरी है, चाहे वो मून पे जाए या या नीचे ही रहे, मगर बैलेंस, हाँ हाँ, मगर मगर बैलेंस ज़रूरी है।
जाना तो ऊपर ही है इन दी एंड।
तो ये आई थिंक ये इस पूरे एक्ट के अंदर बैलेंस आउट हो गई ये सारी चीज़।
हम्म
जिन्होंने पॉजिटिव में ख़रीदा था उन्होंने नुकसान में बेच दिया, जिन्होंने बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव डिस्काउंटेड में ख़रीदा था उन्होंने एक लेवल पे बेच दिया जहाँ पे उनको प्रॉफिट हो गया।
हम्म
तो अब ये इक्वल हो गया, मतलब नॉर्मल मार्केट भी जो है वो भी वो भी एक सेम price पे बाय एंड सेल कर रहा है और ये ईटीएफ मार्केट भी कर रहा है।
हम्म हम्म
बाकी दूसरा ट्रांसफ़र और ऑफ फंड भी बहुत हुए हैं यहाँ पे। जो लोग नॉर्मल जिन्होंने जिनके पास सिर्फ चॉइस थी कि वो btc खरीद सकें, उन्होंने वो btc को बेच के ईटीएफ में लगा दिया है, because they think that this is more secure.
हम्म हम्म ऐसा क्यों? सिक्योर। हम्म राइट राइट हाँ ये भी पॉसिबल।
और अमेरिकन्स ने भी बहुत किया होगा क्योंकि उनके रूल्स और रेगुलेशंस बहुत आ रहे हैं।
राइट राइट हाँ ये भी अच्छा पॉइंट है कि जैसे रेगुलेशन वाइज भी कि crypto को लेके क्या होगा, कैसा आगे चीज़ें किस तरह से होंगी, तो सिक्योरिटी वाइज भी they want to go समवेयर जहाँ पर प्रॉब्ली उनको ऐसे प्लेटफॉर्म पे बाय करना है जहाँ पर वो सिक्योरिटी मिलती है। जैसे पहले तो नहीं था तो चलो Binance को यूज़ कर लिया, बाकी एक्सचेंजेस को यहाँ पर यूज़ कर लिया, लेकिन अब पता नहीं है ना आगे एक्सचेंजेस को लेके किस तरह से चीज़ें यूएस के अंदर होती हैं, सबके केसेस भी यहाँ पर चल रहे हैं, तो वहाँ पर उनके लिए शायद सिक्योरिटी वाइज काफ़ी लोगों के लिए ये होगा कि नहीं यार हम ईटीएफ कर लेते हैं, थोड़ा बेटर रहता है, तो वो भी एक सेलिंग। तो ये कुछ मार्केट की चीज़ें हैं जिसके कारण ये हमको पूरा जो सिनेरियो यहाँ पर देखने को मिला है। लेकिन जो ये news है कि ग्रे स्केल डंप कर रहा है, that's not true. Grey scale अपने कुछ ज़रूर डंप कर रहा होगा, लेकिन मेजॉरिटी यहाँ पर जो डंप है उसका रीज़न है उनके जो कस्टमर्स जिन्होंने पहले GBTC शेयर को बाय किया या जिन्होंने यहाँ पर नेगेटिव प्रीमियम के अंदर बाय किया, तो वो अपने bitcoin को निकाल रहे हैं। और जब वो निकालते हैं तो ग्रे स्केल को फिर अपने जो bitcoin है उसके बैकिंग, क्योंकि bitcoin से तो वो यहाँ पर सेल करने पड़ते हैं, वहीं पर बाय करेंगे तो वो और bitcoin को यहाँ पर बाय करेंगे, तो वही एग्जैक्टली सिनेरियो जो है यहाँ पर हो रहा है। अब उसी अकॉर्डिंग करंटली अगर हम चार्ट के ऊपर चलते हैं तो चार्ट में भी as we have been saying कि 20% करेक्शन आना bitcoin के लिए नॉर्मल है, 20-30%। अगर आप देखोगे हर एक दो महीने में हमको प्रीवियसली ये 20% के करेक्शन जो है वो देखने को मिले हैं। और वही जो करेक्शन है अभी अगर आप देखोगे इस बार भी जो हमारा ये थोड़ा सा हल्का सा जंप आया है वो 20% के अराउंड ही आया है। इसके बारे में हम कितने टाइम से बात कर रहे हैं। अब करंटली बस हमको देखना ये है कि ओवरऑल आई स्टिल फील कि यहाँ पर जो अभी थोड़ा सा टाइम है ना, मतलब आई थिंक जो मैं बोल बोल रहा हूँ चैनल के ऊपर कि जनवरी फरवरी जो है ये थोड़ा स्लो रहने वाला है, क्योंकि अभी ईटीएफ की news थी जिसके कारण एंटिसिपेशन इतना बना, अब ये सारी चीज़ें हो रही हैं।
हम्म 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 हम्म
अब उसके बाद नेक्स्ट हमारे लिए जो बड़ा इवेंट जो ईटीएफ से बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, that is bitcoin halving.
हम्म Bitcoin है यस
तो वो मिड मार्च तक प्रॉब्ली लोग जो है थोड़ा पिकअप करना चालू कर देंगे कि चलो अब ईटीएफ जैसे स्पॉट के साथ ये स्पॉट ईटीएफ का हो वैसे bitcoin हाविंग आ रही है, bitcoin हाविंग आ रही है, तो वो फिर धीरे धीरे ऑटोमेटिकली तब तक हो सकता है स्लो मार्केट थोड़ा सा डंप करे फिर जंप करे डंप करे, लेकिन फिर ओवरऑल हमको जो मार्केट ट्रेंड ऊपर की तरफ है वो देखने को मिल जाएगा।
धीरे धीरे हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
एंड अभी भी यहाँ पर जो करेक्शन आते हैं, आई तो पर्सनली फील कि जो बुरा टाइम था वो निकल चुका है, कैपिटुलेशन के लिए डराने के लिए डंप ज़रूर आ सकते हैं, लेकिन वो एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी रहेगी। तो इसलिए करेक्शन आते हैं तो वो बेस्ट टाइम है, अगर डीसी आपको करना है आपने नहीं किया तो वहाँ पर आप प्लान कर सकते हो। Minimum have your perspective of 2025। What do you think 2025?
Twenty twenty five yes I think so yeah that that is a good good figure yes
अच्छा मेरे को ये बताओ, आपके आपके अकॉर्डिंग आपको क्या लगता है 2025 तक what do you think bitcoin की price कितनी जा सकती है?
अरे यार आई वुड मेरा तो हमेशा से ये रहा है कि hundred and sixty hundred and eighty can be the next top
अच्छा, मेरा मेरा थोड़ा सा कंजर्वेटिव है, मैं कंजर्वेटिव लेके चलता हूँ। हंड्रेड सिक्सटी एट्टी तो बहुत अच्छा, मैं तो बोलता हूँ दो वन मिलियन ही चले जाए, लेकिन
नहीं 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 हंड्रेड एटी एटी के हिसाब आई थिंक सो मेरा थोड़ा सा टू द मून वाला हिसाब है मेरा।
yeah. अच्छा आपका टू टू द मून वाला है क्या?
हाँ यार मैं थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा मैं पॉजिटिव साइड भी रहता
मैं थोड़ा सा कंजर्वेटिव थोड़ा कंजूसो वाला लेके चलता हूँ मैं, तो मेरा मतलब वन ट्वेंटी वन थर्टी है, जिसके ऊपर हमने एक वैसे वीडियो भी यहाँ पर बनाया है, तो you can check this out, जहाँ पर हमने फाइव रीज़न भी शेयर करे थे, तो इसको भी आप यहाँ पर देख सकते हो। तो ओवरऑल That's what we think. तो गाइस ये ओवरऑल आज का वीडियो है जहाँ पर we wanted to give you insight. काफ़ी लोगों के क्वेश्चन आते हैं ग्रे स्केल कब तक डंप करता रहेगा, क्या होगा उस चीज़ को लेके, तो wanted to give you an update कि एग्जैक्टली यहाँ पर हो क्या रहा है। लेकिन I have been saying this in last videos, अभी ये टाइम है, अभी जो टाइम हो रहा है यहाँ पर जो करेक्शन आ रहे हैं, यही टाइम है जहाँ पर अभी टाइम है सारी चीज़ें प्लान करने का। यहाँ पर अब उस सिस्टम में मत फंस जाना कि यार बॉटम लूँगा और ये लूँगा वो लूँगा, क्योंकि
हाँ, कभी परफेक्ट प्लानिंग हो ही नहीं सकती कभी भी। You can not plan everything perfectly.
हाँ वो कभी you can not plan. लेकिन अभी एक बहुत सही टाइम है because of bitcoin halving, and उसको लेके क्या रीज़न है, क्यों bitcoin हाविंग का इंपैक्ट होगा, उसको लेके कुछ वीडियोस मैंने बना रखे हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो यहाँ पर आने वाला है, आई थिंक वो ऐसा वीडियो आपको कहीं पर नहीं मिलेगा, जो एक्चुअल कॉस्ट जो है सबसे कंजर्वेटिव कॉस्ट पेन पॉइंट वाला, वो निकाल के आपको वो पूरा वीडियो देगा, उसमें एक्सप्लेन भी किया कैसे उसको निकाला है, तो वो भी आप डेफिनेटली चेकआउट करना। तो आज की वीडियो में गाइज इतना ही,
Thank you very much for watching.
आप ही बोल दो चलो लाइक करने के लिए
सब्सक्राइब करो, लाइक करो, या मेरा Twitter भी शेयर कर दे।
है, चलो चलो Twitter पे भी फॉलो कर देना, <laughs> मेरा Twitter भी शेयर कर दे। <laughs> फॉलोअर चाहिए क्या आपको?
हाँ यार, मतलब हज़ार दो हज़ार पे अटका हूँ मैं भी। सो
अच्छा अच्छा, चलो यार फॉलो भी कर लेना इसी बहाने, है ना, मैं नीचे Twitter डाल दूंगा। एंड बाकी if you want to see us again तो बताना नीचे, ठीक है, कमेंट में डाल के। And what are your view points about the market, क्या लगता है आपको, कमेंट्स में डाल के जरूर बताओ। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट update के अंदर, तब तक के लिए bye and take care, see you guys, bye bye.